टेस्ट में भरपूर, बनाने में आसान, ये मार्केट स्टाइल पेड़े आप घर पर आसानी से बना सकते हैं। मैं लाई हूँ इसकी एक स्पेशल रेसिपी जिसको फॉलो करके आप बिल्कुल बाज़ार जैसे पेड़े बना सकते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए बहुत सारी टिप्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी। उम्मीद है आप इस वीडियो के एंड तक बने रहेंगे। तो चलिए देख लेते हैं ये मुंह में घुल जाने वाले पेड़ों की रेसिपी। इसे बनाने के लिए आप कढ़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और जैसे ही हल्का सा बॉईल आने लगे तो साथ ही ऐड कर देंगे आधा लीटर के करीब दूध। दूध मैंने यहाँ पे काउ मिल्क लिया है, आप चाहें तो कोई भी दूध ले सकते हैं, फुल फैट। भैंस का दूध लेंगे तो और भी बढ़िया है। अब मीडियम से हाई फ्लेम पर इसको कंटिन्यूसली स्टर करना है। एक बॉईल आ चुका है। जो मिल्क की क्वांटिटी है वो आधी हो जाए तब तक मीडियम टू हाई फ्लेम पर स्टर करते रहना है। अब ये थोड़ा सा पतला है कंसिस्टेंसी में, तो आप बीच बीच में स्टर करिए और बीच बीच में ना भी करिए तो भी चलेगा। पर एक बार ये गाढ़ा होना शुरू हो गया तो आपको कंटिन्यूसली स्टर करना है। मैंने जो कढ़ाई यहाँ पे ली है वो आयरन की कढ़ाई ली है। जो पेड़े हमारे बनेंगे ना वो बहुत ही पौष्टिक होंगे, क्योंकि आयरन की कढ़ाई में दूध को काढ़ना मतलब दो गुना आपको टेस्ट आएगा और साथ के साथ हेल्दी होंगे ये पेड़े। जो दूध कड़ कड़ के रिड्यूस हो चुका है थर्टी परसेंट पे, आप फ्लेम को लो कर देंगे और इसे अब कंटिन्यूसली स्टर करना है, बिल्कुल भी मत छोड़िएगा। जो साइड्स में दूध लग रहा है उसे भी स्क्रैप कर लेंगे। ये प्योर खोया है जो हम यहाँ पे बना रहे हैं। थोड़ा टाइम तो ज़रूर लगेगा इस दूध को काढ़ने में और खोया बनाने में। मुझे तकरीबन यहाँ पे पंद्रह मिनट हो चुके हैं, पर यकीन मानिएगा जब ये खोया बनके तैयार होगा तो जो इसके पेड़े होंगे वो बिल्कुल प्योर होंगे और इतने टेस्टी होंगे कि आपका बार-बार बनाने का मन करेगा। अब कंटिन्यूसली स्टर करना है, फ्लेम को लो ही रखिएगा। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल बटन प्रेस कर दें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। जब कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी हो जाए गाढ़ी तो फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा। इसे कम से कम पंद्रह मिनट के लिए किसी प्लेट से ढक के रख देंगे। एक बार सात मिनट बाद इसे बीच में हिला लेंगे और पंद्रह मिनट बाद आप देख सकते हैं ये जो प्लेट है पूरी पसीनों पसीनों हो चुकी है। मतलब इतनी हीट थी कि स्टीम जनरेट हुई और खोया जो है और पका है, उसमें कलर आना शुरू हो गया है। अब मैं आपके साथ एक सीक्रेट शेयर करने वाली हूँ जो हलवाई लोग करते हैं। अगर हम वैसे ही करेंगे तो बिल्कुल मार्केट स्टाइल वाले पेड़े बनेंगे। एक कढ़ाई में दो टेबलस्पून चीनी डालनी है और उसे बिल्कुल लो फ्लेम पर पिघलाना है। स्टार्टिंग में ये बिल्कुल मेल्ट हो जाएगी और फिर धीरे-धीरे ये जो है कैरमलाइज होनी शुरू होगी।
जैसे ही शुगर मेल्ट हो जाए, फ्लेम को ऑफ कर दीजिएगा और इसको कंटिन्यूसली अभी भी स्टर करते रहना है ताकि जो ये शुगर है वो प्रॉपरली कैरमलाइज हो जाए। जैसे ही शुगर मेल्ट हो जाए, फ्लेम को ऑफ कर देना, ध्यान रखना, क्योंकि जैसे ही इसमें धुआं निकल जाएगा तो फिर आपके पेड़े बिल्कुल कड़वे बनेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है, गोल्डन सा। इस टाइम पे हमें क्या करना है, जो हमने खोया मावा रेडी किया था वो इसमें ऐड कर देंगे और इसको कंटिन्यूसली स्टर करते हुए मिलाएंगे। आप चाहो तो बीच में फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा अगर आप कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। जो हमारी कैरमलाइज शुगर है वो थोड़ी जम सी गई है, तो खुरचते हुए मिलाना है, ये ऐसे नहीं मिलेगा, थोड़ा सा आपको खुरचना पड़ेगा। पाँच से सात मिनट लगेंगे जब तक ये मिक्स होता है। तो हम एक काम और कर लेते हैं, एक तवा रख लेते हैं इस कढ़ाई के नीचे ताकि जो खोया है और जो शुगर सिरप है वो मिल भी जाए और जले भी ना। फ्लेम को मीडियम टू लो ही रखेंगे। मथुरा के जो पेड़े होते हैं ना, वहाँ पे तो बहुत सारी वैरायटी होती है। वाइट पेड़े होते हैं, ब्राउन पेड़े होते हैं। तो आज हम वाइट पेड़े बना रहे हैं। घर पे बनाए गए ये फ्रेश पेड़े फ्रेश मावा से बहुत टेस्टी लगते हैं। ट्राई ज़रूर कीजिएगा ये रेसिपी। और अगर आप मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं अपनी रेसिपी तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। तकरीबन दस मिनट हो चुके हैं मुझे इसे भूनते हुए। बस थोड़ी देर और, और ये बिल्कुल रेडी हो जाएगी। आप देख सकते हैं कलर चेंज होना शुरू हो चुका है। ज़्यादा नहीं भूनना है हमें, नहीं तो खोए से घी अलग हो जाएगा और आपके जो पेड़े हैं वो बिल्कुल हार्ड हो जाएंगे। इस टाइम पे मैं ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून घी, देसी घी, और इसे मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होगा, खोया जो है वो नीचे चिपकेगा नहीं और एक बढ़िया सा कलर आ जाएगा, शाइन आ जाएगा पेड़ों में। फ्लेम को ऑफ कर देना है और इसे पंद्रह मिनट के लिए ढक के ऐसे ही छोड़ देना है ताकि एक बढ़िया सा कलर, शाइन मेंटेन रहे। जो मिक्सचर है वो ठंडा भी हो जाएगा इतनी देर में। पंद्रह मिनट बाद इस प्लेट को हटाएंगे और देखेंगे आप कितनी बढ़िया से शाइन आई हुई है इस पेड़ों के मिक्सचर पे, और कंसिस्टेंसी भी बिल्कुल बढ़िया है जैसी हमें चाहिए, ना ही पतली और ना ही बहुत थिक। अब ये सारे मिक्सचर को एक प्लेट में निकाल लेंगे और जब ये मिक्सचर इतना ठंडा हो जाए कि हमें हाथ पे बर्दाश्त हो सके, तब हम इसमें ऐड करेंगे इलायची पाउडर। दो से तीन इलायची के दानों को अच्छे से कूट के फिर ऐड किया है मैंने यहाँ पे। पचास ग्राम यहाँ पे मैंने ऐड की है बूरा। बूरा जो है छान के यूज़ कीजिएगा। इसको हाथ से अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपके हाथ में ये चिपके तो थोड़ा सा घी लगा लीजिएगा। बस मिक्स करने के बाद इसको हमें देनी है शेप।
टेबल स्पून का यूज़ करते हुए मैंने रफ़ पेड़े कट कर लिए हैं और फिर हाथ से हल्का सा रब करके एक शेप दी है, बढ़िया सी पेड़े की शेप। आप प्लेट में भी इसे जैसे मर्जी रख दीजिए, ये शेप अपने आप ले लेंगे क्योंकि ये इतने सॉफ्ट हैं। तो रेडी है ये पेड़े खाने के लिए। बनाइए और मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कैसे लगे आपको ये पेड़े। जब सारे पेड़े रेडी हो जाएं तो बूरा में ऐड कर देंगे एक एक करके और उसे कोट करेंगे। देखिए बिल्कुल मार्केट जैसे ये पेड़े लग रहे हैं। इसे डेकोरेट करें पिस्ता के साथ। ये ज़बरदस्त रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा, एक बार बनाएंगे और बार-बार बनाने का मन करेगा। मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया टेस्टी इजी recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.